Rajya Sabha TV का ये बेहद ख़ास प्रोग्राम है Guftagoo, और Guftagoo में आज हैं हमारे साथ बेहद जाने माने अभिनेता Govind Namdev. Govind Namdev एक मशहूर अभिनेता।
यशवंत देशपांडे, ये चार्जशीट तैयार की है तूने, हैं? ये सिर्फ हत्यारा? वो सिर्फ हत्यारा नहीं है, राक्षस है, राक्षस।
फिक्र मत करो बलराम, अब मैं बहुत जल्द ऐसी चाल चलूँगा कि सत्ता हमारे हाथ में होगी।
3 सितंबर 1950 को sagar, madhya pradesh में जन्मे Govind Namdev बचपन से ही हर चीज में अव्वल रहना चाहते थे। पढ़ाई में होशियार गोविंद जब छठी कक्षा में थे तब उन पर गांधी जी की आत्मकथा का गहरा असर पड़ा। गांधी जी और कई दूसरी बड़ी हस्तियों से प्रभावित Govind Namdev ने ठान लिया कि उन्हें भी बड़ा बनना है और हर फील्ड में आगे रहना है। ये इरादा उन्हें जल्द ही दिल्ली ले आया, क्योंकि उनके बालमन में कहीं ये बात आई कि हर बड़ा आदमी दिल्ली में ही बड़ा होता है। दिल्ली में national school of drama की स्कॉलरशिप के एक विज्ञापन पर उनकी नज़र पड़ी, जिसके लिए फौरन उन्होंने अप्लाई कर दिया। स्कॉलरशिप के लिए Govind Namdev का चयन तो हुआ, लेकिन उनके रास्ते में रोड़ा बनी भाषा। सीधे साधे दिखने वाले Govind Namdev का शुरू का एक साल ठीक नहीं गुजरा, लेकिन उनकी कड़ी मेहनत, लगन और theatre गुरु Ebrahim alkazi के सहयोग से उन्होंने इस बाधा को जल्द ही दूर कर लिया। एनएसडी से निकलने के बाद Govind Namdev ने मुंबई में फिल्मों का रुख करने के बजाय एनएसडी repertory company में ही जाने का फैसला लिया। यहाँ उन्होंने अपने अभिनय को निखारने पर कड़ी मेहनत की और कई यादगार नाटक किए।
रेपर्टरी में तकरीबन 11 साल कई नाटक कर चुके Govind Namdev ने आखिरकार मुंबई का रुख किया, जहां पहुंचकर Govind Namdev को ketan mehta ने अपनी फिल्म sardar में काम करने का मौका दिया, जो कि उनकी जिंदगी की पहली फीचर फिल्म साबित हुई।
सर वो हैदराबाद से कासिम रिजवी आए हुए हैं, आपसे मिलना चाहते हैं।
कहाँ ठहरे हैं वो?
दिल्ली के बहुत ही घटिया होटल में। उनके सेक्रेटरी ने मुझे फोन किया था। वो हिंदू है, गुजराती।
ए फूलन, आजा आजा, निकलो बाहर। अरे आजा, तुझे तो हम दूर ही से सूंघ लेते हैं।
इसके बाद shola aur shabnam, बैंडिट क्वीन जैसी फिल्में उनकी झोली में आती गईं और इस तरह शुरू हो गया Govind Namdev का फिल्मी सफर।
अरे विक्रम को तो हमने खत्म कर दो है, जयमान सिंह भी जाएगा तेरी वजह से।
मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मे Govind Namdev तकरीबन 41 फिल्मों में काम कर चुके हैं।
जाके बोल अपने हाजी सेठ को, अगर मेरा एक भी आदमी फौज के हाथों मारा गया ना तो मैं तुम सबको, तुम्हारे सारे धंधों को बर्बाद कर देगा।
ऐसा मत बोलो वीरन भाई, जितनी जल्दी हो सकेगा मैं आपका माल पहुंचा दूंगा।
हाँ।
मैं जबान देता हूं।
जबान देता है, सोच ले, क्योंकि एक बार जबान देने के बाद अगर कल को कुछ हो गया ना तो मैं तेरी जबान खींच लूंगा, मैं तेरी जबान खींच लूंगा। फिर तू किसी को जान तो दे पाएगा लेकिन जबान नहीं दे पाएगा। वो क्रिश्चियन छोकरी पीतांबर जालान के घर की बहू कभी नहीं बन सका। ये तो देवी मां की कृपा है कि भैरव सिंह ने इसे स्टेशन पर देख लिया और जबरदस्ती उठाकर यहां ले आया, वरना मैं तो कहीं मुंह दिखाने के लायक भी नहीं रहता।
2012 में आई फिल्म oh my god में उनके किरदार siddeshwar maharaj ने दर्शकों को बहुत एंटरटेन किया।
तेरे इस अक्षम्य पाप के लिए दंड मिलेगा तुझे, वो स्वयं दंडित करेगा तुझे।
अत्यधिक सुंदरता के कारण सीता का हरण हुआ, अत्यंत घमंड के कारण रावण का अंत हुआ, और अब यही गद्दी
अपने जानदार अभिनय और शानदार आवाज के लिए जाने जाने वाले Govind Namdev का कहना है कि अच्छी acting का राज है कड़ी मेहनत।
इन फिरंगियों के का कारण बनेगी।
स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेके रहेंगे। वंदे मातरम।
बहुत बहुत स्वागत है गोविंद जी प्रोग्राम में।
Thank you very much.
sagar में आपका बचपन गुजरा,
वहीं पैदा हुआ
वहीं आप पैदा हुए sagar, madhya pradesh में।
जी।
फिर वो क्या सर्कमस्टांसेस थे जो आपको दिल्ली लाए और वो क्या शुरुआती रुझान थे जिन्होंने आपके अंदर theatre या कला के प्रति कोई शौक़ पैदा किया होगा?
बचपन से मुझे
तो अव्वल रहने का एक बड़ा जज्बा था, हर चीज़ में मुझे आगे रहना चाहिए, हर चीज़ में फर्स्ट रहना चाहिए मुझे। सो, पढ़ाई में भी उसी तरह से मैं मेहनत करके अव्वल आता था। उसके बाद चाहे गुल्ली डंडा हो, चाहे वो कंचे खेलना हो, चाहे पतंगबाजी हो, चाहे स्पोर्ट्स में रनिंग हो, गोला फेंक, तो जो जो आ, ये आ, मेरे खेल थे उनमें मैं प्रैक्टिस करके, अच्छा, जैसे गुल्ली डंडा है, जब तक लास्ट मैदान के बिल्कुल लास्ट तक गुल्ली ना जाए तब तक मैं उसमें लगा रहता था कि जानी चाहिए, जानी चाहिए।
हाँ, और यारों की पदाई भी होती रहनी चाहिए।
हाँ, वो होती थी और फिर मेरे लिए तालियां बजती थी।
हाँ।
<laughs> तो तब तक मैं अभ्यास करता रहता था। तो ये धुन सवार थी, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। धुन सवार थी कि मुझे गुल्ली डंडा में भी फर्स्ट आना है, कंचे कंचे में भी बिल्कुल उसी जगह लगनी चाहिए, तो उसकी भी प्रैक्टिस करता रहता था। इसी से रनिंग, सुबह सुबह उठ के रनिंग के लिए जब तक मैं मुझे अव्वल आना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए। सो ये धुन सवार थी। इसी धुन सवार, इसी धुन के चलते मैं मुझे जो एक एप्लॉज मिलता था, जो लोगों की तारीफ़ें मिलती थी, मैं बहुत दिल खुश होता था। पेरेंट्स से वाहवाही मिलती थी, पेरेंट्स से ज़्यादा प्यार मिलता था, आशीर्वाद मिलता था, जो मैं चाहता था वो पेरेंट्स करते थे फिर। तो ये बहुत अच्छी स्थिति थी उस समय। तो उस टाइम में इस दौरान मुझे महात्मा गांधी की आत्मकथा पढ़ने का मौका मिला। जब मैं उनकी आत्मकथा पढ़ी तो मैं बड़ा दंग सा रह गया। उस समय मेरी छठी क्लास में पढ़ता था मैं। पांचवी क्लास में एक लेसन था, उसमें बहुत थोड़ा सा पोर्शन था गांधी जी की आत्मकथा का, सत्य के प्रयोग। उसके बाद जब मैंने उनकी पूरी आत्मकथा पढ़ी तो मुझे लगा कि ये कैसे व्यक्ति थे। उनको पढ़ने के बाद मेरी रुचि फिर और आत्मकथाओं को पढ़ने की हुई। तो उस टाइम में नेताजी सुभाष चंद्र बोस, उनकी जीवनी, जीवन के बारे में पढ़ा, सरोजिनी नायडू के जीवन के बारे में पढ़ा, जो स्वतंत्रता संग्राम में जिन लोगों ने हिस्सा लिया था उनके बारे में पढ़ा। तो ये कि ऐसा लगा कि मैं कुछ अलग सी दुनिया में पहुंच गया उस टाइम में। मुझे लगा कि मुझे तो ऐसा बनना चाहिए, मुझे बड़ा बनना है, मुझे ऐसे नॉर्मल नहीं बनना, चाहे कुछ भी हो जाए।
तो उस टाइम में जब मैंने पता किया इनका निष्कर्ष ये निकला कि जो भी जितने भी बड़े लोग हुए हैं वो सब दिल्ली में इकट्ठे हो जाते हैं। उस टाइम की मेरी जो सोच थी कि मतलब घूम फिर के वो सब लोग दिल्ली में दिखाई देते थे वहाँ जो कुछ भी पढ़ता था उनके बारे में। और सभी लोगों ने सभी लोगों ने किसी बड़े संस्थान में, किसी बड़े इंस्टीट्यूट में, किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में ऊंची ऊंची पदवी ग्रहण की हैं, ज़्यादा बड़ी बड़ी पढ़ाइयाँ की हैं, ऊंची शिक्षाएं हासिल की हैं, तब जाके ये बड़े बने हैं। तो मन में ये आया कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं मुझे भी ये डिग्री हासिल करनी है, मुझे भी ऊंची शिक्षाएं हासिल करनी है, मुझे यहाँ sagar में नहीं रहना, मुझे मुझे किसी बड़े शहर में जाना है। और कुछ एक दिनों के बाद ये डिसाइड हुआ कि मुझे बड़े किसी किसी दूसरे बड़े शहर में जाने की क्या ज़रूरत है, अगर मुझे जाने का मौका मिले तो मुझे देश की राजधानी में दिल्ली में पढ़ाई करनी चाहिए। अब sagar से कोई आ, बंदा दिल्ली में जाके पढ़े, मेरे वो उसके लिए ये भी एक बड़ी अचीवमेंट की बात थी, वो बड़ा बने या ना बने। सो अब इसी उधेड़ में बुन में रहने लगा, इसी उधेड़ बुन में रहने लगा और आ, कोई ना कोई ऐसे अवसर तलाश करता रहा कि मुझे किसी तरह से दिल्ली जाने का मौका मिले। और चूंकि मैं ये कॉन्फिडेंस भरपूर था कि जहाँ भी जाऊँगा मैं खूब मेहनत करके कुछ ना कुछ वहाँ क्रिएट कर ही लूँगा। आदत पड़ी हुई थी हर फील्ड में अव्वल रहने की, फर्स्ट रहने की, और ख़ासतौर से पढ़ाई में तो मैं बहुत घुस जाता था तो उसी में गुम रहता था। सो ये कॉन्फिडेंस मन में था। तो जैसे ही मुझे मौका मिला, मैं आठवीं क्लास में पढ़ रहा था, मेरे एक दोस्त के रिश्तेदार वहाँ रहते थे। तो कभी मैंने उस दोस्त से जिक्र किया था कि मुझे दिल्ली जाना है, मुझे दिल्ली में पढ़ाई करने का बहुत दिल है। तो जब उसने मुझे बताया तो मैं एकदम से जैसे बाँछें नहीं खिल जाती हैं, जैसे कोई सपना सा पूरा होता दिखता है या सो। फिर मैंने थोड़ा इंटरेस्ट लेके उनके बारे में उनसे पूछा, फिर धीरे धीरे करके उस उनका एड्रेस लिया और मैंने उनको बोला, उस दोस्त को बोला कि एक बार मेरा जिक्र कर देना उनसे, जब भी चिट्ठी, उस समय फ़ोन वोन तो होते नहीं थे, तो अब फ़ोन होते थे तो वैसे ट्रंक कॉल किया जाता था।
एड्रेस आते ही मुझे, मेरी तैयारी चालू हो गई। मैं क्या करूँगा, कैसे करूँगा, मैं अगर लोग वहाँ दो घंटे पढ़ाई करते होंगे तो मैं चार घंटे पढ़ाई करूँगा। और ये ऐसे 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 बड़े बड़े आठवीं क्लास उस समय चौदह पंद्रह साल का था।
हम्म हम्म।
तो ऐसे लगातार विचार बनते रहे, प्रोग्राम बनते रहे, योजनाएं बनती रहीं। और फाइनली मैंने कहा कि अभी अब, अब मेरा मन ही ना लगे यार।
हम्म हम्म।
तो तकरीबन तीन चार महीने हुए थे आठवीं क्लास को, मतलब आठवीं क्लास में।
हम्म हम्म।
तो फिर मैंने डिसाइड किया कि नहीं, मुझे पेरेंट्स से बात करनी पड़ेगी, अभी मैं यहाँ नहीं रुक सकता। तो मैं एक शाम को मैंने माँ से कहा कि ऐसे ऐसे है मेरे पास, देखो ये एड्रेस है और मुझे वहाँ पढ़ना है, मुझे वहाँ अव्वल आना है। तो वो तो, तो सीधे साधे हमारे पेरेंट्स, तो वहाँ कैसे जाओगे तुम, वहाँ उनसे बात कर ली है? तो मैंने कहा हाँ बात हो गई है।
आपने कहा सीधे साधे पेरेंट्स, मतलब आपके पेरेंट्स क्या करते थे, आपके फादर क्या करते थे?
मैं हमारे घर में ये जो भगवान की पोशाकें बनती हैं, तो मेरे पिताजी वो पोशाकें बनाया करते थे,
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बनाते थे या उसका व्यापार करते थे?
बनाते थे।
बनाते थे, यानी उसी उसकी कटिंग और उसका डेकोरेशन डिज़ाइन।
हाँ, डिज़ाइन विज़ाइन, मंदिर जाते थे, मूर्तियों की वो मेजरमेंट लेते थे और उस हिसाब से उसको डिज़ाइन करके बनाते थे।
हाँ। हम्म हम्म। तो ये आपके पिता ने ही इस काम को शुरू किया होगा या उनके भी पिता ये करते?
नहीं, हमारे ये ट्रेडिशनल है।
हाँ हाँ। तो इस तरह से इस काम को क्या पेशे के रूप में क्या कहा जाता होगा?
आ, वैसे तो हम सब टेलर ही हुआ करते थे, लेकिन चूंकि ये स्पेसिफिकली ये वाला काम करते थे, तो हमारे पिताजी, हमारे पिताजी के पिताजी, वो सब ये करते हुए चले आ रहे थे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। और आप लोग कितने भाई बहन हैं?
हाँ, हम लोग आ, एक दर्जन लोग थे,
हम्म हम्म।
आ, छः भाई, चार बहनें और पेरेंट्स।
हम्म हम्म। आप क्या नंबर पे?
आ, मैं था एक दो तीन चार, चौथे नंबर पर।
चौथे नंबर पे। हाँ हाँ।
तो इस तरह से आ,
तो लेकिन अभी अभी थोड़ा सा मुझे बताइए, मुझे बहुत दिलचस्प लगा ये जो पेशा आपके पिता का है, क्योंकि वो बड़ा रंगीन माहौल में आपका बचपन गुजर रहा होगा, तो कभी इस तरह के वस्त्रों, इस तरह के डिज़ाइन और रंगों के प्रति खुद आपका आकर्षण नहीं हुआ कि इसी काम में आप भी आगे पारंपरिक?
अच्छा, बहुत इंटरेस्ट था मुझे वो, क्योंकि वो क्रिएटिव क्रिएट करते थे।
हम्म हम्म।
जैसे वहाँ बड़े बड़े मंदिर हैं, एक बांदकपुर का मंदिर है, बड़ा फेमस मंदिर है, और वहाँ इतनी भीड़, अपार भीड़ होती है वहाँ पर।
हम्म हम्म
तो वहाँ जाके स्पेशल ट्रीटमेंट मिलना, हमें मंदिर के अंदर तक ले जाना, मूर्तियों के पास तक जाना, और फिर पिताजी इतना पोर्शन का अलग मेजरमेंट ले रहे हैं, इतने अलग, क्योंकि मूर्तियाँ तो वो फिक्स होती हैं, पत्थर की होती हैं।
हम्म
तो फिर करके उसके बाद फिर वो डिज़ाइन करते थे पेपर के ऊपर वो चेपियाँ चिपका के, ये कलर यहाँ अच्छा लगेगा, ये कलर यहाँ अच्छा लगेगा, ये कलर गले में अच्छा लगेगा, ये सब डिज़ाइन करते थे तो मुझे बहुत अच्छा लगता था, बहुत भाता था। सो मैंने भी शुरू कर दिया था उनके साथ कर ये इस तरह का काम करना।
आपके भाइयों में से किसी ने उसको आगे बढ़ाया?
हम सभी भाई करते थे, लेकिन वो तब तक था जब तक आप सीख रहे हैं। क्या बचपन में क्या खेलने वेलने की बहुत आदत रहती है बच्चों की, काम वाम में नहीं मन लगता है। सो जब तक ज़बरदस्ती बिठाया गया, हम सब लोगों ने सीखा, जिसका इंटरेस्ट हुआ उसने थोड़ा सा आगे बढ़ाया। सो मेरे एक भाई थे जिन्होंने ये काम आगे बढ़ाया,
हाँ हाँ, वो सबसे बड़े वाले?
वो सबसे बड़े वाले।
अच्छा, वो अभी ये काम करते हैं?
नहीं, वो पता नहीं किस वजह से अभी वो वो काम नहीं करते,
हम्म हम्म। इस तरह से आपके परिवार में क्या ये काम ख़त्म हो गया?
ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया।
अच्छा।
आ, कुछ एक मेरे रिश्तेदार हैं जिन्होंने ये अपना लिया, तो उन्होंने आगे बढ़ाया, ऐसा है।
अच्छा। ये जो नामदेव टाइटल होती है, हमने बहुत कम ऐसे सुनी है, क्या madhya pradesh में ज़्यादा होते हैं?
madhya pradesh में ही हैं ज़्यादा।
अच्छा, हाँ हाँ।
संत नामदेव हुआ हुआ हुए थे
हाँ हाँ।
तेरहवीं शताब्दी में, तो उन्होंने पूरे देश का भ्रमण किया था, राजस्थान, एमपी, यूपी, पंजाब, दिल्ली।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो जहाँ जहाँ उन्होंने अपने अनुयायी छोड़े, उन्होंने अपने हिसाब से अपने अपने सरनेम रखे।
हम्म हम्म।
तो madhya pradesh ही एक ऐसी जगह है जहाँ उन्होंने नामदेव सरनेम रखा।
हम्म हम्म।
महाराष्ट्र में भी नामदेव नाम होता है, लेकिन वो नामदेव होता है, मतलब हाँ हाँ, मतलब फर्स्ट फर्स्ट नेम होता है, टाइटल नहीं है।
हाँ, नामदेव नाम होता। हाँ हाँ हाँ, जैसे नामदेव ढसाल। हाँ, वो नाम है, फर्स्ट नेम है वो, हाँ, टाइटल नहीं है वो।
ये हमारा टाइटल है और ये ट्रेडिशनल काम है।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, टेलरिंग इस पूरे संप्रदाय का ये ट्रेडिशनल काम है टेलरिंग।
हम्म हम्म। तो फिर हम वापस इस बात पे जाते हैं कि आपने पेरेंट्स को बताया कि हमारे पास ये एड्रेस है और हमें अब दिल्ली जाना है, लेकिन उन्होंने फिर क्या कहा?
तो बहुत उन्होंने उन्होंने कोशिश की कि मैं रुक जाऊं, मैं क्या करूँगा, कैसे इतने बड़े शहर में। सो लेकिन मैं बहुत ज़िद पर अड़ा रहा, मैं कह मैं नहीं कर सकता, यहाँ रहूँ रहूँगा नहीं, मैं कहीं और चला जाऊँगा। तो उनको लगा कि ये कहीं कुछ गलत स्टेप ना ले ले, कहीं इधर उधर ना भाग जाए, तो उन्होंने सहमति दी, पूरे इंतज़ाम किए, पैसों वैसों के साथ, कपड़े वपड़े सब, खाना पीना। उसके बाद में दिल्ली एक पैसेंजर चला करती थी वहाँ, बीना दिल्ली पैसेंजर। बीना एक बड़ा जंक्शन था।
जी।
तो वहाँ sagar से बीना हम ट्रेन में, उन्होंने, मेरे भाई ने मुझे वहाँ छोड़ा और बीना से अठारह रुपये की टिकट थी उस समय दिल्ली की, टिकट लेके और मैं पैसेंजर में बैठ गया। तीन दिन में मैं दिल्ली पहुँचा। फिर वहाँ से आगे का किस्सा भी बड़ा लंबा है कि उसको कितना <laughs> इसमें ख़ास बात यह है कि मैं ये बताना, दिखाना, बताना चाहता था कि बचपन में, बचपन से ही अगर बच्चों में इस तरह का संस्कार डाला जाए कि वो हर चीज़ में कुछ मास्टरी हासिल करने की कोशिश करें, अव्वल आने का जो एक भाव है, अगर वो किसी तरह से या तो स्कूल से आए या पेरेंट्स से आए या पड़ोस से आए या फ्रेंड सर्कल से आए, वो आता है तो फिर बच्चे में आगे बढ़ने की जिज्ञासा बढ़ जाती है।
हाँ। लेकिन इसका एक नकारात्मक पहलू है गोविंद जी, वो है कि अगर हर कोई अव्वल आएगा तो कोई तो है जो दोयम आएगा, और जो दोयम आएगा या तीसरे चौथे नंबर पर आएगा तो क्या वो अपने को हारा हुआ महसूस करे, या फिर हारने को भी एक खेल की भावना से आगे बढ़ने के लिए उठा कदम की तरह समझा जाए?
नेक्स्ट टाइम, हमेशा नेक्स्ट टाइम होता है। अगर कोई दूसरे नंबर पर आया है तो उसके मन में ये भाव भी तो आएगा, चलो नेक्स्ट टाइम दिखाता हूँ। सो इस तरह से तो विकास ही विकासोन्मुख है ये सब बातें, किसी न किसी तरह से आदमी के विकास में सहायक होती हैं। जैसे मेरे जीवन में हुई, इसलिए मैंने ये बातें की। यही बात जब मैं वहाँ दिल्ली में स्कूल में मेरा एडमिशन हुआ तो ये डिसीजन लेके मैंने एडमिशन किया था कि मैं इस स्कूल में आठवीं क्लास बोर्ड था, टॉप करूँगा।
और किया आपने टॉप।
मैंने वहाँ चौदह स्कूलों के जोन में टॉप किया।
हम्म, हम्म, हम्म।
सो इतना डिसी इतना डिसिसिव था उस समय में, और इस तरह के डिसीजन का भाव भी बच्चों में आता है, सिर्फ उनको करेक्ट चैनलाइज करने की ज़रूरत होती है। हर बच्चे में ये भाव होता है। अब पेरेंट्स और स्कूल में कितना उभारा जाता है, ये एक मतलब सोच सोचने की बात है, ये इस पर डिपेंड करता है।
तो अब हम एक बार फिर से दिल्ली आने के बाद एनएसडी पहुँचने के सफ़र को थोड़ा स्केची तौर पर अगर देखें तो वो क्या है कि आए तो थे आप गांधी जी के सत्य के प्रयोग पढ़ने के बाद और दूसरे आ, जो महान विभूतियाँ थीं बड़ा आदमी बनने के लिए, जिसके लिए दिल्ली ही एक बड़ा केंद्र हो सकता था और आप यहाँ आ गए थे।
बड़ा आदमी बड़ा आदमी बनने के। जी।
वो क्या सर्कमस्टांसेस थे कि आप नाटक और नाटक में भी नाटक के सबसे बड़े स्कूल में दाखिल हुए?
आठवीं क्लास करने के बाद नाइन्थ में यहीं पर rouse avenue स्कूल है, वहाँ मैंने दाखिला लिया।
आईटीओ के पास जो है,
जी मेट्रो, ये क्या मेट्रो बोल रहा हूँ, मिंटो ब्रिज, मिंटो ब्रिज के पास
मिंटो ब्रिज, हाँ हाँ जी,
वहाँ पढ़ाई की। वो मेरा तीन साल जो थे ना, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, तो गोल्डन टाइम था मेरा, सीखने का गोल्डन टाइम। वहाँ रहते हुए आ, जैसे कि मेरी आदत थी, स्पोर्ट्स में भी घुसे हुए हैं, वहाँ भी मेहनत लगे हुए हैं, पढ़ाई में भी। और वहाँ पर एयरफोर्स की एनसीसी थी, एयरफोर्स विंग की एनसीसी थी, उसमें भर्ती हो गया। और अपने प्रैक्टिस के चलते अभ्यासों का मतलब ख़जाना था, मैं अभ्यासों के बगैर रह नहीं सकता था, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ अभ्यास लगे रहते थे मेरे। सो, कैसे एक वो जो हमको सिखाने आते थे, किस तरह से वो आवाज़ें लगा के बिल्कुल चौकन्ना कर देते थे कैडेट्स को, वैसी आवाज़ें निकालना अकेले में, ऐसी निकलनी चाहिए मुझे, मुझे ऑर्डर करना ही चाहिए। तो बड़े मतलब ऐसे ऐसे प्रैक्टिसें करता रहता था। सो, और इसका रिज़ल्ट आता ही आता था। और जब जैसे वो जो जो सिखाने वाले हैं उनको थोड़ा लेट हो रहा है तो मैं अपनी तरफ से उनको सभी बच्चों को परेड कराना शुरू कर देता, और फिर उसी तरह से आवाज़ें उनकी नकल करके। और तो उसने एक दो बार देखा तो उसने कहा चलो तुम ही कराओ।
हम्म।
और फिर धीरे धीरे ये हो गया कि वो बैठे रहते थे, मैं कराता था पूरी।
हम्म।
सो विद इन वन ईयर उन्होंने मुझे सार्जेंट बना दिया, कैडेट सार्जेंट। इसी तरह से एक रेड क्रॉस का विंग भी था, उसमें मुझे काउंसलर बना दिया गया। स्काउट एंड गाइड का मैं मेंबर था। और जो स्कूल का कल्चरल विंग था उसका मुझे प्रेसिडेंट बना दिया गया, क्योंकि मैं कल्चरल में भी, कल्चर में गाना गाना, कविताएं, कविता वाचन करना, कुछ कविताएं अपने ढंग से उस समय जिस सोच के साथ लिख लिख सकता है एक बच्चा कविताएं, वो लिखता, फिर ड्रामे बनाता, वो ड्रामे बना के चार पांच बच्चों को लेके कर उसको ड्रामा करता। सो इस तरह की कल्चरल एक्टिविटीज़ की वजह से उन्होंने फिर मुझे उसके विंग का प्रेसिडेंट बना दिया। जो भी प्रोग्राम होना होता, जो भी कल्चरल एक्टिविटीज़ होनी होती, सब मेरे कंधों पर, मैं उसको डिज़ाइन करता था कि ये ये होगा, ये होगा, ये अनाउंस कर दो जो जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो इस तरह से काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा वो मेरा स्कूल का। उसके बाद मुझे रेड क्रॉस उसमें दिल्ली से चार स्टूडेंट्स जाने थे।
हम्म, हम्म।
शिमला में उसका एक बड़ा कैंप लगने वाला था, नेशनल कैंप।
हम्म।
तो फिर मुझे इन्हीं बिना पर मुझे दिल्ली से दिल्ली टीम में सेलेक्ट किया गया।
हम्म।
चार बच्चे गए, फिर मुझे उस टीम का लीडर बना दिया गया। मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें मेरे जीवन में होती रही उस टाइम में। और ऐसा ऐसा करके मैंने ग्यारहवीं क्लास पास की। उस समय हायर सेकेंडरी हुआ करती थी, आजकल इंटर ट्वेल्थ होती है, टेन प्लस टू है। तो वो भी मैंने फर्स्ट डिवीज़न से पास की। उसके बाद थोड़ी सी असुविधा हो रही थी जहाँ मैं रहता था। कॉलेज में मुझे ग्रेजुएशन करना ही करना था, ये मेरा
कहाँ रहते थे?
आ, मैं दो तीन जगह रहा, उन्हीं के साथ मैं बना रहा।
हम्म, हम्म।
साहिबाबाद, लोधी रोड और यहाँ आईटीओ।
अच्छा।
चूँकि आईटीओ में रहता था तो इस वजह से हमने rouse avenue में एडमिशन लिया। उसके बाद शिफ्ट हो गए जगह।
हम्म, हम्म।
तो वो आ, कुछ मैच नहीं हो पा रहा था और मेरा ये लक्ष्य था कि मुझे दिल्ली विश्वविद्यालय से डिग्री लेनी ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, उस कोई कंप्रोमाइज़ ही नहीं था। सो ऐसा लगने लगा कि मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। तो मैं नौकरियाँ तलाश करने लगा। नौकरियाँ तलाश करते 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 अचानक मेरा एक ऐड पर नज़र गई कि दिल्ली सरकार दो scholarship national school of drama में ट्रेनिंग के लिए दिल्ली वालों को दे रही है। साहित्य कला परिषद के थ्रू ये ऐड आया। तो मुझे मैंने देखा कि सर मैं पहले जानता नहीं था national school of drama क्या है। कोई मुझे लगा कि शायद कोई सरकारी संस्थान है, यहाँ पर acting वगैरह सिखा के और फिर जो भी सरकारी योजनाएं हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए कोई प्रोग्राम तैयार करते होंगे,
जैसे कि सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन जैसे होता है।
यस।
हम्म।
और उसमें ढाई सौ रुपये की स्कॉलरशिप थी।
हम्म, हम्म।
तो मुझे लगा कि अगर मैं ये कर लूँ, अगर मुझे ये मिल जाए तो मैं अपना ग्रेजुएशन भी कर लूँगा और ये ट्रेनिंग भी हो जाएगी। और बैकग्राउंड मेरा उस तरह का था ही, बहुत ही कल्चरल कल्चरली कल्चरली बहुत एक्टिव था मैं। सो मैं एन एस डी गया और वहाँ से फॉर्म ले लिया, फॉर्म ले लिया, भर दिया, जो जो रिक्वायरमेंट थी वो सब हमने स्कूल से पूरी कर दी, सर्टिफिकेट्स वगैरह बहुत सारे थे
हम्म।
और स्पोर्ट्स के भी और ये भी और वो भी और कल्चरल एक्टिविटीज़ में डिबेट के ये वो सब लगा दिए उसमें।
हम्म।
इंटरव्यू कॉल आ गया और तकरीबन साठ बासठ कैंडिडेट्स थे। तो मैं तो बहुत सीधा ही सादा था, लेकिन वो कॉन्फिडेंस से भरा हुआ था। सो इंटरव्यू हुआ और नेक्स्ट डे मेरे टेलीग्राम आ गया कि you are selected for the training in national school of drama. तो इस तरह से मैं बाई चांस इस तरह से आगे, कभी मैंने सोच के नहीं आया। सो वो रास्ता मुझे मिल गया यहाँ एनएसडी में आने। एनएसडी में आने के बाद देखा कि यार ये तो हम किसी कि इंटरनेशनल लेवल के, इंटरनेशनल फेम के इंस्टीट्यूट में आ गया। सो चूँकि उतना आ, लोगों ने प्रतिभा देखी, मुझे एहसास नहीं था, तो इस तरह से मैं आ गया। फिर वहाँ से फिर वही सिलसिला रहा।
फिर आपने जो जो इरादा ये था कि यहाँ से स्कॉलरशिप ले लेंगे और ये तो ट्रेनिंग हो ही जाएगी, लेकिन साथ में दिल्ली यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करेंगे, तो उसका क्या हुआ?
वो तो था ही।
हम्म।
तो एनएसडी के डिप्लोमा के साथ साथ वो मैंने प्राइवेटली वो ग्रेजुएशन भी किया।
हम्म। अच्छा।
तो एनएसडी निकलते निकलते मुझे वो डिग्री भी मिल गई और एनएसडी का तीन साल का डिप्लोमा मिल गया।
डिप्लोमा भी मिल गया।
सो किया वो।
हालाँकि उसको करने का सिर्फ एक ज़िद पूरी करने वाला मामला हुआ, उससे कुछ मिला होना तो था नहीं। मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी की डिग्री बाद में तो आपके किसी काम नहीं आई।
फिर ग्रेजुएट होना इम्पोर्टेंट है किसी की किसी भी किसी की भी लाइफ में।
हाँ हाँ।
अदरवाइज आप ऐसा लगता है कि आप अनएजुकेटेड हैं।
हम्म हम्म।
तो उसके लिए भी पढ़ाई के करने के बाद ही हमने एग्ज़ाम दिया, उसी में तभी पास भी हुआ।
हम्म हम्म।
और इसी की वजह से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई जो लाइफ में बहुत इम्पोर्टेंट हैं।
हम्म।
आपको एक अगर ग्रेजुएट तो आप वो कॉन्फिडेंस साथ में लेके चलते हैं।
हम्म हम्म।
कॉन्फिडेंस के साथ साथ वो जिम्मेदारियां भी साथ में लेके चलते हैं। आपकी आपका जो लेवल है, आपके ग्रेजुएट का लेवल है, आपका जो मेंटल लेवल एक ग्रेजुएट के हिसाब से है। बहरहाल एनएसडी में मैंने कोर्स किया।
अच्छा, एनएसडी में जो कोर्स आपने किया और उसके बाद क्या हुआ, उस बात को, इन बातों को हम अभी आगे करेंगे। अभी एक ब्रेक ले लेते हैं।
ओके।
अभी वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं और बातें जारी रखते हैं जाने माने अदाकार Govind Namdev के साथ।
दिल से दिलों की बात।
I was an actor by accident.
सांवले होने के बावजूद आप इतनी कॉन्फिडेंट कैसे हैं?
न कोई शह न कोई मात।
जब मैं डायरेक्ट करता हूँ तो मेरे ऊपर एक स्टूडियो होता है कि पेट हमेशा ठीक नहीं होता है।
जिस इंसान के अंदर डिसिप्लिन है वो इंसान जो है ज़मीन से उठ के आसमान को छू सकता है।
जिंदगी के सफर की कही अनकही बात।
ऐसा मैं कुछ और कर लेता तो जो मैं और इससे बड़ा बन जाता तो मैं नहीं सोच सकता।
अब मुश्किल है बताना किसका गाना कौन गा रहा है।
कामयाबियां, नाकामियां,
शोहरत आती है और एक वक्त के बाद चली जाती है।
चुनौतियां और चिंताएं।
फिल्मों से कोई भी गिला है, आपको समाज को ठीक कीजिए, वो खुद ब खुद ठीक हो जाए।
मेरे ख्याल में रुलाता नहीं हूँ, मैं रोता हूँ।
अंतरंग चर्चाएं।
ये बहुत बड़ा संगीतकार बनेगा, अपना सच बोलता है ये।
आप में एक वर्सेटैलिटी होनी चाहिए।
हल्की फुल्की चुटकियां।
ये सिलसिला धुकधुकी का जो है वो हमेशा से कायम रहा है।
तेरी अखियां दो नाली, तेरी बत्तियां दो नाली, लगे राइफल सा झटका तो हार तौबा।
दिलचस्प दास्तानों का एक अनोखा सिलसिला। देखिए Guftagoo, रविवार रात साढ़े दस बजे और सोमवार शाम चार बजे।
स्वागत है एक बार फिर से। प्रोग्राम है Guftagoo और Guftagoo में आज हैं आपके साथ आपके पसंदीदा अभिनेता Govind Namdev. गोविंद जी, ब्रेक से पहले हम लोगों ने ये बातें की कि किस तरह sagar से इस इरादे के साथ आप दिल्ली आ गए थे कि एक बड़ा आदमी बनना है, हर चीज़ में अव्वल आना है, और वो रास्ता आपको आखिरकार national school of drama की तरफ ले गया। आप national school of drama में पहुंच गए। हालांकि आप इस इरादे से नहीं पहुंचे थे कि national school of drama में ड्रामा सीखकर ड्रामा की दुनिया में कुछ बहुत कुछ करना है। वो एक तो स्कॉलरशिप का मामला जैसा कि आपने बताया वो था, और साथ में आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन भी करना था जो आपने किया। national school of drama के बारे में बताइए कि जिस कई लोग तो बहुत ख्वाब देखकर बार-बार कोशिश करके भी वहाँ नहीं पहुँच पाते और आप बड़ी आसानी से पहुँच गए थे। क्या वहाँ भी फिर आपने ये इरादा किया कि वहाँ भी अव्वल आना है और सबसे ऊपर रहना है?
आ, जी, वो तो ऐसा हम कह सकते हैं कि वो मेरी आदत में शुमार था। उस टाइम में वहाँ का जो एजुकेशन था, जो मीडियम था, वो सब लोग इंग्लिश में सिखाया करते थे। एनएसडी की बात करूँ तो जो कॉन्वेंट एजुकेटेड स्टूडेंट्स हैं उनको सब चीज़ें आसानी से समझ में आ जाती थी। मैं उस तरह से कॉन्वेंट एजुकेटेड था नहीं, सो मुझे बहुत इतनी असुविधा हुई कि एक टाइम में ऐसा लगने लगा कि मैं गलत जगह आ गया,
हम्म, हम्म।
ये जगह मेरे लायक है ही नहीं, कुछ दूसरा देखते हैं, ऐसा ऐसा फीलिंग आने लगी। लेकिन आ,
इसको किसी घटना से समझें कि जब आपको ये लगा होगा कि ये जगह मेरे लायक नहीं है।
जब मैंने पहले दिन गया तो सब लोगों से बड़ा अच्छा, जैसा होता है कि पहले दिन सब लोग मिलते हैं, सब एक दूसरे से मिलते हैं, बातें बातें होती हैं, लोगों की चॉइसेस होती हैं कि वो ठीक लग रहा है चलो उससे फ्रेंडशिप की जाए, इस तरह से। तो मैं भी उसी कॉन्फिडेंस के साथ सब आ, लोगों से मिलता रहा। अनुपम खेर, सतीश कौशिक, ये हमारे क्लासमेट्स रहे। उसके बाद दूसरे दिन क्लासेस वगैरह शुरुआत हुई
हम्म।
और क्लास में आते ही जो भी प्रोफेसर आता सब कुछ इंग्लिश में, जो
हम्म।
वेस्टर्न ड्रामा इंग्लिश में ज़ाहिर है हो सकता है, उसके बाद मॉडर्न इंडियन ड्रामा इंग्लिश, क्लासिकल इंडियन ड्रामा
इंग्लिश में, <laughs> वो भी इंग्लिश में।
English English.
हम्म।
सो ये उस टाइम का ऐसा रहा होगा कि ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं जिनको जो ज़्यादा नॉलेज नॉलेजेबल हैं, विद्वान हैं, वो सब इंग्लिश पढ़े हुए हैं।
हम्म। हम्म।
और अलकाजी साहब का जो हमारे डायरेक्टर थे Ebrahim alkazi साहब, उनकी कोशिश ये थी कि यहाँ जो भी आए विद्वान आए, ताकि वो यहाँ से अच्छे, यहाँ के बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सके, वो एक अच्छे लेवल से पढ़ाई करें।
हम्म। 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 हम्म।
सो एक दिन गया, दो दिन गया, तीन दिन गया, धीरे धीरे मेरा वो कॉन्फिडेंस लेवल कम होता गया, मेरा बोलना कम होता चला गया।
हम्म।
और एक हफ्ता गुजरा और अगले हफ्ते में मेरी बेंच पीछे चली गई, मेरी सीट दूसरी रो में, फिर पीछे की तीसरी रो में, चौथी रो में, और एक महीने के अंदर मैं लास्ट रो में पहुंच गया।
जबकि आप अपने स्कूल के दिनों में सबसे आगे बैठते रहे होंगे।
जी।
हम्म।
सो मैं बहुत डिप्रेस हो गया।
हम्म।
डिप्रेस हो गया तो ये सोचने लगा कि चलो यहाँ से चलते थे, जगह मेरे लिए नहीं है, ऐसा ख्याल मन में आने लगा। क्योंकि दिमाग में ये था कि मुझे आ, अपने डिग्री मुझे हासिल करनी है
हम्म।
और यहाँ कंटिन्यू नहीं कर पाया तो मेरी डिग्री जाएगी,
हम्म।
तो कहीं दूसरी जगह तलाश कर लेते हैं। सो ऐसे ख्याल मन में आने शुरू हो गए।
और फिर धीरे धीरे क्या हुआ, मेरी क्लास में बंक करना शुरू कर दिया। इस क्लास में नहीं गए, उस क्लास में नहीं गए, तो ये खबर डायरेक्टर साहब के पास पहुंची। वो ऑब्जर्व करते रहे और एक डेढ़ महीने के बाद आ, पता नहीं आपने वो इंस्टीट्यूट देखा है कि नहीं, national school drama गए, पूरी गैलरी है,
हाँ हाँ। जी। जी।
तो गैलरी के बीच में ही उनका केबिन है। तो मैं गैलरी में से निकल के बाहर जा ही रहा था कि पीछे से आवाज़ आई, भाई नामदेव। तो मैं एकदम सक पका गया कि ये तो हमारे डायरेक्टर साहब की आवाज़ है। कम here. पीछे देखा, यस सर यस, गया मैं उनके साथ। वो टूटी फूटी हिंदी में कम्युनिकेट करते थे, जिनका ये प्रॉब्लम इंग्लिश का था उनके साथ। कम here, मुझे चैम्बर में लेके गए। What happened, तुम क्लास में क्यों नहीं आता, क्या हुआ है? You are so brilliant, तुम्हारा मैंने रिकॉर्ड देखा। तो उन्होंने जैसे ही थोड़ा सा मुझे सहानुभूति के एक दो शब्द से मुझे मिले, वो मैं एकदम रोना शुरू कर दिया।
हम्म हम्म।
मैंने उनको बताया कि सर मुझे कुछ समझ में नहीं आता है आपकी क्लासेस, समझ में नहीं आता है तो मैं क्या करूं, सब कुछ इंग्लिश में पढ़ाया जाता है, मुझे इंग्लिश आती नहीं है। तो वो भी थोड़ा सोच विचार पड़ गया कि हाँ ये तो बहुत जेन्युइन प्रॉब्लम है वो। तो उनका ओके ओके ठीक है, don't cry, रोम। उन्होंने अपने प्रोफेसर्स को बुलाया,
हम्म हम्म।
तो उनको निभा जी थी जो क्लासिकल इंडियन ड्रामा सिखाती थी, पढ़ाती थी, और उनको विशेष तौर पर उनको बताया कि ये बच्चा नहीं जानता इंग्लिश, तो आप पढ़ाओगे उसको समझ में नहीं आएगा, हिंदी भी इस्तेमाल करो। ऐसे ही जो भी टीचर्स थे उन सबको इंस्ट्रक्शंस दिए कि हिंदी मीडियम भी रखो, तभी इनको समझ में आएगा, तभी वो आगे कंटिन्यू कर पाएंगे, अदरवाइज देखो he is not attending the classes. तो आ, ये सब समझा के उनको भेज दिया, फिर मुझे बैठाया कि लैंग्वेज, मुझे ये बात ऐसी उनकी इस बात से मुझे चेंज ओवर देखिए अब। उन्होंने बोला कि जहाँ तक लिटरेचर का सवाल है वहाँ लैंग्वेज चाहिए। लिटरेचर के अलावा जितनी क्लासेस हैं उनमें तो नहीं चाहिए लैंग्वेज। जैसे योगा की क्लास है, उस समय सोर्ड फाइटिंग की भी क्लास हुआ करती थी, सोर्ड फाइटिंग की क्लास है, म्यूज़िक की क्लास है, मेकअप की क्लास है, डांस मूवमेंट्स की क्लास है। अगर ये पांच क्लासेस हैं और जिस तरह का तुम्हारा मैंने रिकॉर्ड देखा है, तुम इसमें क्यों नहीं प्रैक्टिस करके अपने आप को प्रूव करते, बाकी चीज़ें हो जाएंगी। तो मेरी जैसी आंखें सी खुल गई, मैंने इस तरह क्यों क्यों नहीं सोचा।
हम्म, हम्म।
और उसके बाद उसके बाद एक एक करके योगा की क्लास में वो जो प्रैक्टिस का वो एकदम से वो आ गया वापस।
हम्म, हम्म।
तो योगा की खूब प्रैक्टिस की, वॉइस एंड स्पीच की खूब प्रैक्टिस की, डांस मूवमेंट की खूब प्रैक्टिस की, सोर्ड फाइटिंग की खूब प्रैक्टिस की। सोर्ड फाइटिंग का तो ऐसा हो गया कि बाद में जब भी कोई डेलीगेशन आता था तो मैं और एक और कविता चौधरी, पता नहीं आप जानती हैं, हम्म, मेरी क्लासमेट थी, बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट रही हैं वो।
नहीं जानते। हम्म।
उड़ान नाम का एक सीरियल उन्होंने डायरेक्ट किया था, प्रोड्यूस भी किया था, डायरेक्ट भी किया था। तो हम दोनों को खड़ा कर देते थे, तो हम लोग फाइट करते थे और दोनों हाथों की में तलवारें लेके फाइट किया करते थे। तो इतना ज़्यादा हो गया।
हम्म, हम्म।
धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके इन सभी क्लासेस में मैं टॉप पर आ गया।
हम्म।
तो पीछे की सीट से धीरे धीरे करके मैं आगे की रो में आ गया। और फिर सब लोग पहले मुझे चुप करा देते थे, बोल नहीं सकता था, हाई नोट पर बोलता था, तो ये अनुपम वगैरह जैसे कि थोड़ा बहुत बोलता था चुप करा के बिठा देते थे, या फिर अपनी बातें करने लगते थे। बाद में फिर हम ही बहुत इतने अंतरंग मित्र बन गए। और फाइनली हमने वो डिप्लोमा कंप्लीट किया।
ये जो आपने पहले भी एक दो जगह इस बात को कहा है कि हाई नोट पे आप बोलते थे, यानी एक तरह से आपने अपनी पूरी वॉइस वॉइस की जो प्रोफाइल है उसको चेंज किया अपने एफर्ट से। जबकि लोग कहते हैं कि एक सर्टेन एज के बाद आपकी ए, आपकी वॉइस को आप कुछ नहीं कर सकते, वो आपके साथ ही जाती है। ये हाई नोट वाला जो है मामला, ज़रा बताइए तो वो कैसा था, अगर आप याद कर पा रहे हो।
नहीं, वो हमारे बुंदेलखंड में आ, बुंदेलखंडी लैंग्वेज में कहा भैया, जैसे ऐसे कहा भैया तुम कल काहे नहीं आए थे, ये ये सुर था और यही सुर बोल ऐसे ही बोलते भी हैं हमारे यहाँ।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
कहा भैया काहे कल काहे नहीं आए थे, ऐसा को, कोई नहीं बोलता।
हम्म, हम्म, हम्म।
सो वही था।
हम्म, हम्म।
तो जैसे मैं
ये तो लेकिन लहजा मेरे ख्याल से ज़्यादा, टोनेशन ज़्यादा हुआ, पिच में तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है?
पिच में सुर तो ऊपर है ना, का भैया, का भैया, का भैया, ये, ये तो नीचे का पिच है, वो ऊपर का है।
है। फिर से बात कही। हाँ। हम्म, हम्म।
सो और जैसे ही मैं बोलता था, क्या है यार, कौन बोल रहा है ये? ऐसे ऐसे चेहरे बनाते थे ये लोग।
हम्म।
और जब हम डॉर्मेट्री में रहते थे तो बिल्कुल बोलने ही नहीं देते थे ये लोग। बाद में मजाक वजाक भी बनाने लगे।
अच्छा।
लेकिन धीरे धीरे हम जब जब ये इस, इस तरह की चीज़ें शुरू हुई, अलग अलग क्लासेस में जैसे जैसे मैं ऊपर आना शुरू हो गया तो फिर हमारा दोस्ताना चालू हो गया। फिर अभी बहुत अच्छे मित्र हैं।
हम्म, हम्म।
डिप्लोमा किया मैंने सेवेंटी एट में कंप्लीट हुआ। सब अपने दोस्तों ने अपने अपने प्रोग्राम बताए। मैं तो भैया मैं, मैं सीधा बम्बई जाऊंगा, वहाँ मेरे रिश्तेदार ये हैं, वो है।
हम्म।
सतीश कौशिक, सतीश कौशिक ने बोला मैं भी जाऊंगा,
हम्म।
थोड़ी देर यहाँ तैयारी करके निकल जाऊंगा। अनुपम ने कहा कि मैं तो थोड़ा बहुत पढ़ाऊँगा लखनऊ में जाके और उसके बाद फिर वहाँ से जाऊँगा। सब अपने अपने। करण राजदान ने बोला कि मैं तो, मेरा तो घर है, मेरा तो टारगेट ही है, मुझे हीरो बनना है।
हम्म।
मैं अपने अंदर बहुत कमी सी महसूस करता था। मुझे लगता था कि मैं अभी इतना मैच्योर नहीं हुआ हूँ कि मैं अचानक इसको कैरियर के तौर पर आ, लोगों से काम हासिल करने की कोशिश करने लगूँ। मुझे वो काम मास्टरी के साथ आना चाहिए, जो कि मेरा हमेशा से एक भाव बना हुआ था। तो उन दिनों repertory company में manohar singh जी, सुरेखा सीकरी जी, उत्तरा बावकर जी, ये सब हमारे आइडियल थे।
हम्म, हम्म।
क्या क्या प्लेस किए उन्होंने, प्लेस देखा करते थे तो हम दंग रह जाते थे कि वाह क्या बात है, ये है परफॉर्मेंस, ये है परफॉर्मेंस लेवल।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
एक actor को ये लेवल हासिल करना ही चाहिए, अदरवाइज acting करना छोड़ देना चाहिए। वो actor ही नहीं है जो। तो ऐसी ऐसी बातें मन में आती थी जब रेपर्टरी का प्लेस, जो भी प्लेस होते थे देखते थे। तो जब डिप्लोमा हमारा कंप्लीट हुआ तो मुझे ये लगा कि मुझे ये लेवल पकड़ना चाहिए, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं acting करने का। अब acting में पढ़ ही गए हैं और acting को अपना ही लिया है तो मुझे ये लेवल करना चाहिए, तभी करियर बनाना चाहिए, नहीं तो कहीं कोई सरकारी नौकरी कर लेनी चाहिए।
तो मैंने उनके बारे में जाना, manohar singh जी के बारे में, प्रभाकर जी के बारे में, ये हमारे सुरेखा सिकरी जी के बारे में, तो पता लगा कि किसी ने किसी को यहाँ आठ साल हो गए हैं, किसी को सात साल हो गए हैं, तब से theatre कर रहे हैं, तभी ये मैच्योरिटी हासिल की है उन्होंने। थोड़ा सोच विचार मैंने किया और डिसाइड किया कि अगर इन्होंने आठ साल किए हैं तो मैं दस साल theatre करूँगा और ये लेवल पकड़ूँगा, और जब तक ये लेवल पकड़ में नहीं आएगा मैं यहाँ से हिलूँगा नहीं। फेलोशिप हुआ करती थी एक साल की, जो भी अच्छे स्टूडेंट्स होते थे उनको, उनमें जो बैच निकला उसमें से छः लोगों को वो फेलोशिप होती थी repertory company में एक साल काम करने के लिए। मैंने अपनी इच्छा वहाँ बता दी कि अगर होगा तो मैं, मैं repertory company में जाना चाहता हूँ। तो उन छः लोगों में मेरा भी नाम आ गया। तो मैं रेपर्टरी में एंटर हो गया। अब उन लोगों के साथ बैठना ही मेरे लिए इतना गर्व की बात होती थी, इतना गर्व महसूस करता था कि यार मनोहर भाई के साथ बैठा हूँ मैं, सुरेखा जी बैठे हुए हैं, ये ऐसे। और उस repertory company को मैंने आ, समझ लो जैसे मंदिर होता है, मंदिर में जिस जिस भाव भक्ति भाव से एक भक्त जाता है और उस हिसाब से बना लिया मैंने। और हर समय अपने आप को आ, उस लेवल तक कैसे पहुंचा जाए इसके लिए जगह, इसके लिए रास्ते तलाश करता रहा। इसके लिए वॉइस जो मैं देखता था, आ, कुछ एक चीज़ें मुझे लगी कि जो मुझे करेक्ट करनी है। सो एक तो वॉइस जो है उस पर मुझे बहुत काम करना है, फिर डायलॉग डिलीवरी जिसके ऊपर मुझे बहुत काम करना है, और स्टेज प्रेजेंस जो मैंने मनोज भाई से सीखी है। मतलब जब वो आते थे स्टेज पर तो वो ही दिखते थे, और एक मूवमेंट ले लिया तो ऐसा लगता था कि पता नहीं क्या क्या चीज़ चली आ रही है। वो प्रेजेंस मुझे बहुत भाती थी कि दूसरे भी चलते हैं तो वो ऐसा क्यों नहीं महसूस होता, जब वो चलते हैं तो ऐसा क्यों महसूस होता है। तो वो सब चीज़ें जो मेरे एक अभ्यासों की आदत थी, वो सब चीज़ें एक एक करके मैं कोशिश करता गया और धीरे धीरे उसका एहसास भी मुझे आने लगा। वहाँ पर आ, इतनी अच्छा माहौल था कि रिहर्सल भी चल रही है, कुछ लोग एक कोने में अपनी रिहर्सल भी कर रहे हैं, कुछ लोग प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, कुछ ये सब रहता था। ये रविंद्र भवन में थर्ड फ्लोर पर हमारा स्टूडियो theatre था और एक ओपन एयर theatre theatre था जो रविंद्र भवन के पीछे मेघदूत नाम से जो अलका साहब ने डिज़ाइन करके बनवाया था।
मेघदूत, हाँ।
तो अगर दस बजे हमें रेपर्टरी जाना है तो मैं आठ बजे घर से निकल जाता था और तकरीबन एक डेढ़ घंटा मुझे ओपन एयर theatre में जो जो कुछ मुझे महसूस होता था एक एक करके उनकी प्रैक्टिस करता था, अभ्यास करता था। एक साल, दो साल पहले छोटे छोटे रोल मिले, फिर एक ही रोल में तीन छोटे रोल मिले, एक ही प्ले में तीन छोटे रोल मिले। फिर धीरे धीरे करके थोड़े लोगों ने मुझे इज्जत देनी शुरू की, यार मेहनत करता है, कुछ भी काम करो दौड़ दौड़ के करता है। तो ऐसे बच्चों को सभी पसंद करते हैं, सभी फिर उसी को आवाज़ देते हैं। तो मैं थोड़ा सा पॉपुलर सा हो गया एक साल के एंड में पहुंचते पहुंचते। फिर उन दोनों बीवी कारंत साहब ने एक प्ले किया हमारे साथ, बर्नम वन। उस समय मैं अप्रेंटिस था। तो यक्षगान के बेस पर उन्होंने वो प्ले किया था। तो उसमें वो बॉडी मूवमेंट्स वगैरह वो सब था जिसमें ऑलरेडी मैं पारंगत हो चुका था। एक कैरेक्टर था उसमें, एक घायल योद्धा आता है और वो अब उस युद्ध के मैदान में क्या क्या हुआ, कौन कौन बचा, उसके बारे में वो दास्तान सुनाता है और लास्ट में इतना घायल होता है वो कि वो बेहोश होकर गिर पड़ता है। तो आ, इसकी कई तरह से अपनी सोच समझ के हिसाब से जो मैंने सीखा था, जो मेरी सोच थी, जो समझ थी, उस हिसाब से मैंने उसको तैयार किया और खूब अभ्यास करके। इसमें ये है, theatre में theatre अभ्यासों के बगैर तो होता नहीं है। जितना आप अभ्यास करेंगे उतना, जितना आप उस आ, जो काम आपको मिला है, जो जिम्मेदारी मिली है, जो कैरेक्टर आपको मिला है, जितना अभ्यास करेंगे उतना निखर के आएगा वो। theatre में तो ये भी कहते हैं कि खूब अभ्यास करने के बाद जब actor कंफर्टेबल हो जाता है, लाइंस ये डायलॉग्स, क्रिएटिविटी असल में उसके बाद शुरू होती है। इन्हीं अभ्यासों के बिना पर, इन्हीं अभ्यासों की वजह से दो दिन आ, पहले एक बड़ी मीटिंग हुई। कारंत साहब ने सबको बोला कि थोड़ा लंबी बातें करनी है।
उन्होंने बताया कि किस तरह से सब लोग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो मैं चाह रहा था वैसा नहीं हो रहा है।
हम्म।
जो इस यक्षगान शैली की जो जान है, वो जो सोल है, आत्मा नहीं दिख रही है, सब कुछ दिख रहा है, सब कुछ अच्छा दिख रहा है। सिर्फ एक actor है जिसने इस बात इसको पकड़ा है, वो ये है, ये नामदेव। उस समय तो सबसे छोटा ही था और मैं तो अप्रेंटिस था, कोई हस्ती थी नहीं हमारी। तो ऐसा कहते ही मैं एकदम से चिंगारी सी मुझे दौड़ गई। मुझे लगा कि अरे वाह। उस दिन के बाद से मुझे ये एहसास हुआ कि मैं सही दिशा में हूँ, मुझे इस तरह की चीज़ें करते रहना है और इस तरह से आगे बढ़ते रहना है।
हम्म।
उसी प्ले की बिना पर एक दूसरा प्ले शुरू हुआ, उसका मैं ज़रूर जिक्र करना चाहूँगा क्योंकि उसी की वजह से बहुत कुछ चेंज हो गया।
हम्म।
एक प्ले है सुरेंद्र वर्मा जी का, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, बहुत फेमस प्ले है।
हम्म। पहली किरण तक, हाँ, बहुत फेमस जी।
वो एक नपुंसक राजा की कहानी है, एक रात की।
हम्म।
तो उसकी रीडिंग शुरू हुई और रामगोपाल बजाज साहब वो इसको डायरेक्ट करने कर रहे थे।
डायरेक्ट कर रहे थे।
तो रीडिंग शुरू हुई, एक दिन रीडिंग हुई, दूसरे दिन हुई, तीसरे दिन हुई, तो कास्टिंग हो गई। कास्टिंग के बाद की रीडिंग शुरू हुई। चौथे दिन आ, उसमें जो मेन रोल है वो काक का, वो दो लोग कर रहे थे, एक मनोहर भाई कर रहे थे और एक प्रमोद माउथो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मनोहर भाई किसी अपने काम से, चूँकि वो chief of the repertory company थे तो बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेशन के काम उनके सिर पर रहते थे, तो वो अपने ऑफिस में किसी काम में लगे हुए थे और प्रमोद माउथो उस दिन आए नहीं था,
अच्छा।
पता नहीं क्या वजह थी, मुझे मालूम नहीं, लेकिन वो एबसेंट था।
हम्म।
तो बज्जू भाई ने कहा कि चलो तुम पढ़ दो, तो ठीक है, मैं मैंने पढ़ना शुरू किया
हम्म।
और धीरे धीरे करके लोगों को अच्छा लगने लगा, तो वो ये इशारे इशारे करने लगे। दूसरे दिन बज्जू भाई ने कहा कि चलो तुम ही पढ़ो अभी पहले।
हम्म। और तब तक मनोहर भाई आ चुके थे।
नहीं, मनोहर भाई नहीं थे, ज़्यादातर रीडिंग प्रमोद माउथो करते थे क्योंकि वो अपने उसमें रहते थे, वो फिर दो बजे के बाद क्या रिहर्सल अटेंड कर लिया करते थे।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
ये मैं मॉर्निंग सेशन की बात कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैंने पढ़ा, फिर लोगों को अच्छा लगा होगा।
हम्म।
रीडिंग करने के बाद रीडिंग सेशन ख़त्म हुआ, बाहर आके बज्जू भाई ने बोला, बज्जू भाई राम गोपाल बजाज, तू क्या अच्छा पढ़ रहा है यार,
जी। हम्म। <laughs>
और मुझे लगता है कि मुझे कुछ करना चाहिए, मैं जा रहा हूँ, ऐसा कह के गए, वो जो जता के गए तो अंदर
हम्म। अच्छा। हाँ।
मनोहर भाई के पास, तो उनसे कुछ डिस्कशन वगैरह की होगी।
हम्म।
तो ये भी उनकी भलमनसाहत मनोहर भाई की, एक उदार हृदय कैसा होता है, तो उन्होंने ये इजाज़त दे दी कि ठीक है मैं नहीं करता, इसको दे दो, मैं वैसे भी बहुत सारे कामों में अटका पड़ा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आके उन्होंने अनाउंस किया कि डबल कास्ट में नाम मनोहर भाई नहीं कर रहे हैं, अब ये नामदेव करेगा और ये प्रमोद महतो करेगा। तो ये एक शुरुआत थी।
हम्म।
ये प्ले खूब हिट हुआ, बहुत पसंद किया गया।
हम्म।
परफॉर्मेंस भी, चूँकि कैरेक्टर में इतना पावर है, इतना लेयर्स हैं कि वो कोई भी actor करे अच्छा ही लगेगा, और अगर थोड़ा भी अच्छा कर दिया तो वो उसका कुछ ना कुछ होने ही वाला है।
हम्म। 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 हम्म।
तो कुछ मेरा, मेरे साथ भी वैसे ही हुआ। लोगों ने बहुत तारीफ़ें की, बहुत अप्रिसिएशन मिला, क्रिटिक्स ने बहुत अप्रिशिएट किया इस प्ले की वजह से। और जो मैंने प्ले किया था बड़नमन बीवी कारंत साहब के साथ, कैसे संयोग जोड़ते हैं, कैसे समय चक्र घूमता है, ये प्ले के शो चल रहे थे।
हम्म।
उन्हीं दोनों जर्मनी से मिस्टर फिट्स, प्रोफेसर फिट्स बेनविट्स आए, उनको हमारे साथ repertory company के साथ ओथेलो प्ले करना था।
बेनिफिट्स, हाँ जी। ओथेलो,
तो जब ये शोज वगैरह चल रहे थे तो वो भोपाल उनको बुलाया किसी का, बीवी कारंत जी वहाँ भोपाल में उन दोनों डायरेक्टर थे, उन्होंने भारत भवन की स्थापना की थी।
भारत भवन।
तो एक दो दिन के लिए वो गए वहाँ, उनका प्रोग्राम नहीं था वहाँ जाने,
हम्म। हम्म।
आए थे हमारे लिए, लेकिन चूँकि हमारे शो चल रहे थे, कुछ और गतिविधियाँ चल रही थी, तो वो उनका मैं भोपाल होके आता हूँ। तो वहाँ जाके उन्होंने बताया कारंत जी को कि मैं ऐसे ऐसे ओथेलो करने वाला हूँ।
हम्म।
तो उन्होंने पूछ लिया कि आपकी नज़र में मैं चाहता हूँ कि कोई यंग ब्लड आए, जैसे मनोहर भाई वगैरह ये तो हैं ही, मेन actor हैं repertory company, अगर मैं किसी नए ब्लड को इंक्लूड करना चाहूँ तो आप क्या नाम सजेस्ट करो?
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने मेरा नाम लिया।
हम्म।
तो बोला अच्छा हाँ, उन दोनों हमारे शोज चल रहे थे, ओके ओके, वो प्ले भी चल रहा है, मैं देखता हूँ। दो दिन के बाद वो आए, वो प्ले प्ले देखने के लिए आए। वो प्ले में मेरा परफॉर्मेंस देखा और तब तक ये ऑलमोस्ट तय हो चुका था कि मनोहर भाई ओथेलो करेंगे और डेस्डिमोना का मुझे याद नहीं किसका, लेकिन मनोहर भाई ओथेलो करने वाले थे।
हम्म।
तो फिर ने अपनी वो देखने के बाद अपनी मंशा बता दी मनोहर भाई को, उन्हीं से ही सब डिस्कस होता है कि मैं चाहता हूँ कि ये ओथेलो करे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बड़ी टेंशन सी फैल गई,
हम्म। टेंशन किस किसमें फैल गई?
मतलब क्योंकि ये तो नया लड़का है, ओथेलो प्ले शेक्सपियर का प्ले है, कितना बड़ा एक कैरेक्टर है, कितना बड़ा प्ले है और एक रेपर्टरी है
हम्म हम्म। हम्म।
और ये इतना कॉम्प्लिकेटेड कैरेक्टर है, कैसे करेगा ये वो, और इसके लिए तो कोई मनोहर भाई जैसे ही actor चाहिए।
हम्म।
वो ऑलरेडी एक बार कर भी चुके थे अलका साहब के साथ, लेकिन वो जिद पर अड़ अड़ गए।
हम्म। हम्म। फ्रिट्ज।
हाँ,
हम्म।
तो फिर फाइनली फिर मनोहर भाई ने वो उदारता दिखाई और उन्होंने कहा चलो ठीक है करने दो इसको।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से फिर मुझे वो फिर से बैनवर्ड्स के डायरेक्शन में ओथेलो करने का मौका मिला और इसकी वजह से मैं फिर repertory company का मेन actor बन गया।
हम्म। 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 और ये मेन actor रहते हुए करीब आपने 10-11 साल repertory company में गुजारे।
पूरे ग्यारह साल।
11 साल पूरे आपने गुजारे। क्या वजह रही होगी कि फिर आप repertory company से आखिरकार, क्योंकि आप जितने शौक़ और जितने उत्साह के साथ उन दिनों को याद कर रहे हैं जिसमें आपने repertory company में भी अव्वल आने का अरमान पूरा किया और सब कुछ करके वहाँ दिखाया, सब कुछ वहाँ था, repertory company की सैलरी सिक्योरिटी भी थी, नाम भी था, आगे से आगे लोग आपका नाम सजेस्ट कर रहे थे, फ्रिट्ज इतनी दूर से आकर भी आपका नाम सजेस्ट करके गए, यानी सब कुछ मिल रहा था। फिर आप बॉम्बे क्यों गए?
मिल रहा था। और इसी लाइन में ये बात भी बता दूं कि बर्लाइनर फेस्टिवल जो जर्मनी में होता है, जहाँ बड़ी बड़ी नाटक मंडलियाँ जाके परफॉर्म करती हैं, उसमें भारत को रिप्रेजेंट किया हमारे प्ले ने।
हम्म।
andha yug हमने प्ले किया था, एम के राणा साहब ने डायरेक्ट किया था। उसमें मैंने अंध अश्वत्थामा का कैरेक्टर किया था, जो मेन कैरेक्टर था।
जी।
सो इन ए वे भारत को रिप्रेजेंट किया हमने उस repertory company में रहते हुए। और वहाँ पर आठ मिनट का स्टैंडिंग ओवेशन हमको उस प्ले को मिला।
हम्म हम्म।
तो ये अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट थी।
बहुत बड़ी, बिल्कुल।
इससे बड़ी अचीवमेंट मुझे आज तक महसूस ही नहीं हुई।
हम्म हम्म।
मतलब लिटरली मैं I was crying
हम्म हम्म।
आँसू आ गए मेरे। ये सब रहते हुए जब मुझे ये टच मुझे लगा कि हाँ अभी मैंने वो लेवल टच कर लिया क्या।
अभी andha yug का आपने नाम लिया तो हम चाहेंगे, क्योंकि अभी ये पूरा माहौल भी जो है थोड़ा युद्ध से, हलचलों से, आहटों से भरा हुआ है और बहुत से लोग युद्ध प्रेमी हो रहे हैं, जबकि वो खुद नाटक युद्ध के विरुद्ध एक नाटक है।
जी। जी।
<clears throat> अगर आपको याद आता हो कुछ अश्वत्थामा के कुछ डायलॉग तो हमारे लिए अभी आप मतलब याद कीजिए। हम्म, और नहीं तो मेरे पास मैं दो तीन पेज andha yug से आपके लिए ले आया। देखिए इसमें से कुछ आपको याद आती हो कोई लाइन।
माय गॉड के कैसी मेमोरी है मतलब आदमी जब मेमोरी में चला जाता है तो कैसा लगता है यार यही तो वो शब्द हैं जो मैंने इस तरह से बोले थे, इस तरह से बोले थे। ओह गॉड। मेरे ख्याल से मैं एक चार लाइनें बोल देता हूँ, लेकिन वो थोड़ा हैवी हैं।
ठीक है, हाँ हाँ।
युद्ध की विभीषिका के ऊपर ये प्ले है। कितना नुकसान होता है पूरी मानव सभ्यता का एक युद्ध होने की वजह से, उसके ऊपर ये प्ले है। अमर कृति है धर्मवीर भारती जी की। उसमें जब अश्वत्थामा के पिता को छल से जब मार दिया जाता है,
हम्म।
मतलब मारा जाता है, युद्ध में मारे जाते हैं लोग, लेकिन जो छल कपट करके कौरव पांडवों ने मारा, उसकी वजह से ये बिल्कुल विक्षिप्त अवस्था में पहुँच जाता है, बिल्कुल पागल जैसा हो जाता है, और वो अपने धनुष बाण को तोड़ फोड़ के फेंक देता है और चीखता चिल्लाता है। इस तरह का उसका ये उस पर्टिकुलर सिचुएशन में ये उसकी स्थिति है। वो खूब अपने धनुष धनुष के साथ ऐसे ऐसे करके तोड़ फोड़ तोड़ के मरोड़ के और ये फेंक देता है। ये मेरा धनुष है, धनुष अश्वत्थामा का, जिसकी प्रत्यंचा खुद गुरु द्रोण ने चुराई थी।
आज जब मैंने दुर्योधन को देखा, निशस्त्र दीन आँखों में आँसू दिए, मैंने मरोड़ दिया अपने धनुष को। कुचले हुए सांप सा भया है, किंतु शक्तिहीन मेरा धनुष है ये, जैसा है मेरा मन। किसके बल पर लूँगा मैं प्रतिशोध पिता की निर्मम हत्या का? वन में, भयानक इस वन में भी भूल नहीं पाता हूँ मैं। मेरे पिता थे अपराजय। इतना मुझे याद है, मुझे खुद भी मतलब हैरानी हो रही है कि इतना कैसे आ गया।
हम्म, हम्म। <laughs> और फिर ये बर्लिन में जब हो रहा था तो लोग कैसे इस हिंदी को समझ पा रहे थे? प्ले तो हिंदी में है।
हाँ, तो ये हमारे लिए एक, हमारे लिए सौभाग्य की बात थी कि जिस हम हॉल में कर रहे थे वहाँ साइमल्टेनियस ट्रांसलेशन की व्यवस्था थी। हर सीट पर ईयरफोन लगा हुआ था और एक कांच के बॉक्स में उनका ट्रांसलेशन दुभाषिया हर एक लाइन का मीनिंग उनकी भाषा में पहुंचा रहा था। और धर्मवीर भारती, धर्मवीर भारती जी ने एक एक लाइन में कितना अर्थ भरा हुआ है, कैसे कैसे शब्द उन्होंने इस्तेमाल किए हैं, कितनी लेयर्स हैं एक लाइन में आ, उस पर्टिकुलर लाइन की मीनिंग में।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो सब अवाक थे कि इतना आ, इतनी गहराई के साथ किसी ने वॉर के अगेंस्ट लिखा है। तो हम तो जब हम परफॉर्म कर रहे थे तो हम शौक थे यार कि पता नहीं क्या हो रहा है, शायद उनको पसंद नहीं आ रहा है, इसलिए कोई रिएक्ट ही नहीं कर रहा था। और जर्मनी ने इतना युद्ध भोगा है,
हम्म।
सो वो तो बहुत ज़्यादा उसके साथ जुड़ के उसको महसूस कर रहे थे इन सभी चीज़ों को, इस प्ले को, इस प्ले की लाइंस को, जो सभी अगेंस्ट वॉर थी।
हम्म, हम्म।
और फाइनली जब प्ले ख़त्म हुआ, वो खड़े होके जो उन्होंने तालियां बजाई, वो रुके ही ना। एक बार हम स्टेज से चले गए धीरे धीरे आपस में बात करके, क्या करें, कब रुकेंगे, चलो स्टेज खाली कर देते हैं तो अपने आप ही रुके, रुक जाएंगे।
हम्म, हम्म।
खाली कर दिया, तालियां बज रही हैं, फिर दोबारा आए हम,
फिर भी तालियाँ बज रही हैं।
फिर भी तालियां, मतलब दोबारा आना पड़ा क्योंकि तालियां ख़त्म ही नहीं हो रही हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो हमने इशारा किया कि करें क्या अब, चलो एक बार और आते हैं। फिर एक बार और आके कर्टन कॉल का जैसे हमने नमस्कार किया, फिर दोबारा किया। तीसरी बार आके और जब हमने थैंक यू बोला तब उन्होंने कहा thank you thank you. Germany German से वो इंग्लिश बोलते नहीं, तो इस तरह से इतना बड़ा सम्मान हम लोगों को मिला, वो मैं कभी भूलता नहीं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और जब कभी इस तरह की जब चर्चा होती है, थोड़ा विस्तार से जो विस्तारित चर्चा होती है, उसमें ज़रूर मैं इसका जिक्र करता हूँ।
हम्म, हम्म।
सभी जगह नहीं बताता हूँ, लेकिन ये मौका ऐसा है कि
हम्म, हम्म, हम्म। <laughs> अच्छा, आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा आ, कुछ एलिमेंट्स के बारे में अपने theatre के, जैसे कि वॉइस है या डायलॉग डिलीवरी है, अपने स्टेज प्रेजेंस के बारे में बहुत ख़ास तौर पर रेखांकित किया और वो भी मनोहर भाई को रेखांकित किया कि वो जब स्टेज पर आते थे तो उनका आना भी एक देखने लायक चीज़।
जी
ज़रा इसको समझाइए कि ये आ, इसको फिर आपने सीखा, आ, मतलब इस, मनो, मनोहर उसमें वो कैसे कैसे होता है ये, मतलब स्टेज प्रेजेंस में क्या चीज़ें ध्यान में रखी जाएंगी?
सीखा। वैसा जैसे स्टेज प्रेजेंस में आ, आपके बॉडी का कंट्रोल बहुत इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
कि जिस तरह से ये देखिए कि बॉडी का कंट्रोल में जा रही है, ठीक है ना, मैं थोड़े में ही समझाता हूँ।
हम्म, हम्म।
जैसे ऐसे मैं इस समय बैठा हूँ, बैठक ही एक डिफरेंट तरह की है, एक ये बैठक है, ये भी कोई बुरी नहीं है, लेकिन ये ये बैठक एक actor की बैठक है।
हम्म, हम्म।
इसी तरह से जब actor स्टेज पर खड़ा हुआ है और उसको बॉडी मूवमेंट खड़ा हुआ है तो भी ऐसे खड़ा हुआ है, ऐसे नहीं खड़ा हुआ।
हम्म, हम्म।
और उसमें ज़्यादा अकड़ाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ही सीधा रखना है। और जैसे मूवमेंट हुआ तो पूरी बॉडी को साथ में लेके चलना चाहिए, ऐसे ये जा रहा है, ये जा रहा है,
हम्म।
तो पूरी बॉडी को साथ लेके चल रहा है।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें मुझे मालूम नहीं था कि कैसे करते हैं, लेकिन फिर बार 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 उनकी नकल करके अकेले में, जैसे जब प्ले में चल रहे हैं तो मैं ऑन स्टेज चल रहे हैं तो मैं भी विंग विंग में उनके हिसाब से चल रहा हूँ, उनकी कोशिश नकल करने की कोशिश कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
नकल कर कर करके अपने अंदर वो एहसासात
हम्म, हम्म।
जगाए ऐसे इस तरह से, क्योंकि हमने कभी ये हिम्मत कर नहीं पाया मैं कि आप मुझे सिखाइए कैसे होता है।
हम्म, हम्म।
तो ये सब देख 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 देख
क्या चूंकि आप खुद भी सिखाते हैं अभी, क्या ये ऐसी चीज़ है जिसको सिखाया जा सकता है या फिर आ, मतलब इ, इ, इस स्टेज प्रेजेंस वाली बात कह रहे हैं कि मतलब आ, मनोहर भाई करते थे तो वो उनका अपना था, आ, और आपने कहा कि आपने तो देख देख कर सीखा, क्या कोई किसी को सिखा सकता है कि आ, कैसे वो प्रेजेंस बनाए?
ऑफ कोर्स यस, हाँ हाँ, बिल्कुल सिखाया जा सकता है और मैं सिखाता हूँ।
स्टेज प्रेजेंस ख़ास तौर से, और इसके साथ साथ स्पीच, वॉइस,
हम्म, हम्म।
इमोशंस, एक पूरा मैंने एक सिस्टम बनाया है।
हम्म।
हम्म, दस दिन का एक सिस्टम बनाया है जिसमें एक फाइननेस को कैसे टच कर सकता है actor, वो मैं सिखाता हूँ। उस फाइननेस को कैसे उस पहले वो फाइननेस करके दिखाता हूँ, उन्होंने किया, उसके बाद उस उसी को आ, कैसे एक फाइननेस के लेवल तक लेके जाया जा सकता है वो उसको दिखाता हूँ। फिर उससे वो फाइननेस का लेवल कराता हूँ उसी समय बार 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 करा के, तो उसको ताकि वो एहसास हो जाए कि अच्छा ये है, और फिर उस फाइननेस तक कैसे पहुँचना है वो पूरा रास्ता उनको इस पूरे प्रोसेस में बताता हूँ। तो ये मेरा एक पूरा प्रोसेस है।
गोविंद जी, करीब करीब बातों का सिलसिला आ, दिल्ली में आपके रेपर्टरी के एक्सपीरियंस पूरे होने तक तो हो गया है।
जी।
आ, मुंबई वाले हिस्से में आ, क्या हुआ उस पर भी एक सरसरी चर्चा ज़रूर करना चाहेंगे कि जब आप दिल्ली से अपने theatre के एक्सपीरियंस को लेकर मुंबई पहुँचे तो कुछ रेखांकित करने किए जा सकने वाले अनुभवों को ज़रूर हमारे साथ बताइए।
जी। एक तो जब मैंने डिसाइड किया कि मुझे बॉम्बे जाना है, तो भले ही मैं यहाँ theatre में बहुत लोग जानते हैं, मैं समझ लो कि लोगों का चाहता हूँ वगैरह वगैरह, लेकिन बम्बई में मुझे कौन जानता है। ख़ासतौर से फिल्मी सर्कल में जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स हैं, जो फिल्म मेकिंग करते हैं, उनको कहाँ पता कि मैं ये हूँ, मैंने ये किया है। जब तक मैं उनको बोलूँ ना, और बोलने पर तो बिलीफ आता नहीं। सो, मैंने जो भी हमारे मेरे मेन प्लेस थे उनका एक पिक्टोरियल रिकॉर्ड बनाया, एक बड़ा एल्बम बनाया, तकरीबन तीन किलो का वो बन गया, ऐसा कोई तीन किलो का।
हम्म, हम्म। अच्छा, तीन किलो का। हम्म, हम्म।
तो लोग उठा उठा के देखते थे कि इसके लिए मैं ये इस बात का जिक्र कर रहा हूँ।
अभी कहाँ है वो रिकॉर्ड? अभी है आपके पास?
वो है मेरे पास, वो है।
अच्छा।
वो तो मेरा मतलब मेरा मतलब संगी साथी है जीवन भर का ना, जो theatre मैंने किया है जो वो हमेशा मेरे साथ रहेगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो रिकॉर्ड में मैंने बनाया और बॉम्बे चला गया। एक तो ये कि विद इन थ्री मंथ्स मुझे दिल्ली से ही कॉल आया कि ketan mehta साहब एक फिल्म की कास्टिंग कर रहे हैं और वो आपको ढूंढ रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, आप उनसे मिल लीजिए।
तो ताबड़तोड़ हम वापस दिल्ली आ गए उनसे मिल, मिलने के लिए। तो sardar पटेल उन्होंने फिल्म बनाई, उसमें मुझे पहला फिल्म का काम मिला। उसमें sardar पटेल के पर्सनल सेक्रेटरी का मेरा कैरेक्टर था, वी शंकर का। तो ये पहली मेरी अचीवमेंट ही कहेंगे फिल्म में, ये इस से तीन महीने में मुझे वो अचीवमेंट हुई। उसके बाद इस फिल्म की शूटिंग तकरीबन तीन चार साल चली और उस दौरान जो मैंने सिस्टम बनाया हुआ था कि जो भी मेन मेन डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स हैं जिनके साथ मैं काम करने का इच्छुक हूँ, उन सब के फ़ोन नंबर वगैरह सब इकट्ठे करके और मैं रोज़ सुबह उनको फ़ोन करता था कि मैं,
वो कौन लोग थे मुख्य रूप से जिनके साथ आप काम करना चाहते ही चाहते थे?
जैसे महेश भट्ट साहब थे या पहलाज निहलानी या उन दोनों में मनमोहन देसाई, बासु चटर्जी, ये लोग थे जिनके साथ मेरा बहुत दिल था कि मैं इनके साथ काम करूँ। तो मैं इन सबको फ़ोन करता था, उसके बाद जो जैसा डेट देता था मैं उसके डेट लिख लेता था कि अच्छा इस दिन फ़ोन करो। मैं अपने बारे में बताता था कि ये हूँ मैं, इस तरह से मैंने theatre किया है, मैं यहाँ बम्बई में आया, आपसे मिलना चाहता हूँ। तो एक ग्रेसफुली, तो ऐसा ना लगे कि काम ही मांग रहा है, काम करना चाहता हूँ ऐसा सब नहीं बोलता था। तो जिसके साथ भी मीटिंग होती मेरी, चार पाँच दिन के बाद कोई ना कोई मीटिंग दे देता था। तो वो चूँकि इतना वो प्रेशर आता था उस नाटकों का, वो सोच में पड़ जाता था कि इसने तो ढंग का काम किया है, तो उसको कहीं करना पड़ेगा। तो इस तरह के चलते shola aur shabnam मुझे पहलाज निहलानी ने फिल्म दी। उसी दौरान जब मैं ketan mehta की शूटिंग कर रहा था, तो shola aur shabnam मेरी, वो shola aur shabnam पहले रिलीज़ हो गई, तो वो मेरी पहली फिल्म रिलीज़ फिल्म हुई। इसी दौरान शेखर कपूर ने दिल्ली में फिर प्लान की फिल्म, दिल्ली के लोगों को कास्ट करके, बैंडिट क्वीन।
जी।
सो वहाँ से फिर मुझे बॉम्बे बॉम्बे कॉल आया कि वो यहाँ आए थे कास्टिंग करने के लिए कि आपको याद किया जा रहा है, शेखर कपूर साहब मिलना चाहते हैं। तो आ, मैंने पूछा आ, तिग्मांशु धुलिया कास्टिंग कर रहे थे पहले, जो आजकल बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं, बहुत अच्छी फिल्म मेकिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बनाई उन्होंने।
जी।
तो उस समय उनके असिस्टेंट थे। तो मैंने पूछा उनको कि क्या वो यहाँ आने वाले आने वाले हैं एक दो दिन में, तो मैं यहीं मिल लेता हूँ, लेकिन अगर वो नहीं आने वाले तो मैं इमीडिएटली आज ही आ जाता हूँ, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी छोड़नी थोड़ी है। और मैंने उनसे पूछा कि अगर ये पूछ लो अभी और अभी मुझे बता दो। तो उन्होंने पूछा तो आ, शेखर जी ने बोला कि हाँ मैं कल ही निकलने वाला हूँ और परसों मेरी शूटिंग भी है वहाँ पर। वो एक सीरियल कर रहे थे, उसमें एक्ट कर रहे थे, उपन्यास नाम का एक सीरियल आया था जिसमें वो एक्ट कर रहे थे। तो उन्होंने मैसेज दिया कि परसों कमालिस्तान में मुझे आके मिलने वो। तो परसों के रोज़ कमालिस्तान में वो लेके मैं पहुंच गया, अपना भारी भरकम सा। तो वहाँ जाके मैंने उनको दिखाया, सर ये, ये
हम्म।
you are the villain of my film,
हम्म।
ऐसे फट से उन्होंने बोल दिया।
हम्म।
तो एक छोटा सा थोड़ा सा एक, एक वो एक भाव आया, क्या बोल दिया उन्होंने, यस तुम मेरी फिल्म के खलनायक हो।
हम्म। हम्म।
और इस तरह से मुझे वो फिल्म मिली। उस फिल्म की वजह से मुझे, ये मैं बता रहा हूँ वहाँ तक बता रहा हूँ जहाँ तक, जहाँ से मेरा सब टर्निंग पॉइंट हो गया।
हम्म हम्म जी।
उस फिल्म को करते हुए काफ़ी चर्चा हुई। ख़ासतौर से ऐसा होता था पहले दिल्ली में जो काम हो रहा होता था, जो एनएसडी के स्टूडेंट्स कर रहे होते थे, तो पूछताछ पूछताछ होती थी बॉम्बे में कि आजकल कौन कर रहा है, क्या क्या काम हो रहा है, कौन actor अच्छा काम कर रहा है। तो इस फिल्म की काफ़ी चर्चा रही और इस चर्चा में मेरा नाम भी शामिल हुआ। उन्हीं दिनों आर के बैनर आर के बैनर की एक फिल्म चल रही थी, प्रेम ग्रंथ, उसको राजीव कपूर डायरेक्ट कर रहे थे, उनके राज कपूर साहब के छोटे बेटे।
जी।
तो एक साल हो गई थी शूटिंग के लिए, लेकिन अभी तक उन्होंने अपना विलन तय नहीं किया था। वो चाह रहे थे कि कोई अच्छा अच्छा नया नया actor मिल जाए इसके लिए। तो उन्होंने मेरे बारे में सुना, मेरे बारे में सुना, फिर उन्होंने शेखर जी से बात की, शेखर जी से बात की, फिर उन्होंने कुछ उसकी ओ, ओ, फिल्म के ग्लिम्स दिखाए या फिल्म दिखाई उनको, और मुझे कॉल किया गया कि रणधीर कपूर साहब आपसे मिलना चाह रहे हैं, आप ऐसे ऐसे आर के स्टूडियो में आ जाइए।
तो उन्होंने शूटिंग चल रही थी, शूटिंग में अनुपम खेर और ओमपुरी इन सब का एक सीन चल रहा था। तो मैं पहुंचा तो सब ये लोग जानते थे, तो एक अच्छा माहौल बना। और रणधीर कपूर साहब ने कहा कि ज़रा दो मिनट बात करना चाहता हूँ, और उन्होंने भी ये उसमें विलन का ऑफर दे दिया। और इस तरह से मुझे वो फिल्म मिली। जिस दिन ये फिल्म रिलीज़ हुई, आर के बैनर की फिल्म रिलीज़ होने वाली है, उसका प्रीमियर तो बहुत ही फेमस रहा है हमेशा से, पूरा इंडस्ट्री की क्रीम उधर आके प्रीमियर में शामिल होती है। तो सबने वो पिक्चर देखी और उसके नेक्स्ट वीक चार बड़ी फिल्में, कमर्शियल फिल्में मैंने साइन की, और तब से अब तक बदस्तूर वो सिलसिला चालू है।
और आगे भी चालू रहे, हम यही उम्मीद करते हैं। गोविंद जी, आखिर में आपसे बिल्कुल ये पूछेंगे कि ये जो sagar से लड़का बच्चा जो चला था चौदह पंद्रह साल का, और हर चीज़ में अव्वल आने का और आगे बढ़ने का और सब में एक्सेल करने का जो ये सिलसिला था, वो आखिरकार आपको मुंबई की इस सपनों की दुनिया में ले आया।
जी।
इस सब, इस पूरी यात्रा के बीच में जो एक इनोसेंस था, वो क्या बचा रह पाया या उस पर लगातार कुछ चोट होते होते अब आप थोड़ा विलन भी करते करते अब आप भी एक आ, चोट खाए आदमी बन गए, या फिर वो इनोसेंस अभी बचा है?
उल्टा हुआ है। मतलब नॉर्मली ऐसा माना जाता है कि विलन वो धूर्त किस्म के ही होते होंगे, क्योंकि उनको इस तरह की भावनाओं के साथ काफ़ी प्ले करना पड़ता है ये वो। मेरे साथ मतलब मैंने ये महसूस किया, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ कि जब जब भी इस तरह की सीन्स हम शूट कर, मैं शूट करके गया घर, जैसे किसी का रेप कर दिया या माधुरी दीक्षित का रेप कर दिया या आ, या किसी का मर्डर कर दिया, विलन क्या करते हैं जो कहूँ, तो तब तब मैंने अपने बच्चों को ज़्यादा प्यार किया, मैंने अपनी पत्नी को ज़्यादा प्यार किया।
जी।
बैक ऑफ द माइंड ये रहता था कि ये कितना गलत काम करते हैं लोग, वो कैसे कर लेते हैं ये जो मैं करके आया हूँ। सो इन चीज़ों ने मुझे ज़्यादा से ज़्यादा प्योर बनाया। और जिस इनोसेंस की आप बात कर रहे हैं, जिसके जवाब में मैं ये बता रहा हूँ, वो आ, निखरती निखरती अभी ऐसा लग रहा है कि आ, पता नहीं कि मैं इस दुनिया के लायक हूँ भी कि नहीं। जो मेरी सोच है, जो मैं जिसे मैं सोचता हूँ, आजकल के टाइम में जिस तरह के लोग हैं, मैं वैसा क्यों नहीं हूँ, और उससे मुझे क्या नुकसान या फ़ायदे उन चीज़ों में नहीं पड़ रहा हूँ। लेकिन ऐसा लगता है कि यार मेरे जैसे कोई लोग मिलते क्यों नहीं जिनके साथ मैं दोस्ताना ताल्लुक़ रख सकूँ, तो मेरा कोई दोस्त ही नहीं है।
क्या इसकी वजह यह है गोविंद जी के माहौल में जिस जिस स्कूलिंग का ख़ास तौर पर अगर आप जिक्र कीजिए, जिसमें बिल्कुल एक कॉन्फिडेंस हिला हुआ है और अलकाज़ी साहब अगर नहीं मिलते और वो सहारा नहीं देते तो शायद वो स्कूल छोड़ने की नौबत आ गई थी, क्योंकि आप कल्चरली मिसफिट थे पूरे स्कूल में। तो वो जो एक बिल्कुल आ, वो जो कॉन्फिडेंस आपको एक ख़ास तरह की अंग्रेज़ी स्पीकिंग दुनिया देती है, वो नहीं होने की वजह से वो अभी भी आपका एक तरह से व्यक्तित्व का एक हिस्सा बना हुआ है और कहीं बाज़ार में जाकर अपनी मार्केटिंग करना, अपने लिए काम मांगना, आगे से आगे, मतलब इतने लंबे करियर स्पैन के बाद और इतना theatre न करने के बाद आ, कहीं कोई ऐसी आप कोई ऐसी चीज़ है जो आपको पीछे खींचती रहती है?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आ, मतलब इस चीज़ का आ, थोड़ी कमी सी महसूस होती है कि आ, मेरे पास मेरे साथ ऐसे लोग क्यों नहीं हैं जो मेरे जैसे हों। लेकिन अपने ऊपर थोड़ा गर्व का भी अनुभव होता है कि मैं ऐसे लॉट में अकेला ऐसा बंदा हूँ जो ऐसी सोच रखता हूँ, इस तरह से सोचता हूँ। बहुत आदर्शवादी तो नहीं, लेकिन मैं ह्यूमन बीइंग बना रहना चाहता हूँ किन्हीं भी परिस्थितियों में, किसी भी स्थिति में। अपने स्वार्थ के लिए, अपने कुछ गेन हो जाए, कुछ मिल जाए, इसके लिए आप अपनी बहुत सारी ऐसी चीज़ें छोड़ देते हैं जो आपके व्यक्तित्व का व्यक्तित्व का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा होती हैं और बस छूट जाती हैं एक बार तो वो आ, वो कमी कभी भर पूरी हो नहीं पाती है। सो अच्छा भी लगता है और आ, लगता है कि हम अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं। कुछ एक ऐसे प्लान्स हैं आगे जिसके बारे में मैं बताना चाहूँगा। सोचता ये हूँ कि जो गेन किया है, जो कुछ एक एक लेवल अगर मुझे मिला है, लोगों ने मेरे काम को अप्रिशिएट किया है, मेरे परफॉर्मेंस लेवल को अप्रिशिएट किया है, और कुछ एक ऐसी चीज़ें जो मैं जानता हूँ जो किसी के काम आ सकती हैं, आने वाली जनरेशन के काम आ सकती हैं, तो उनको सिखाने के हिसाब से एक अपना एक इंस्टीट्यूट बनाऊंगा और हम्म, वहाँ अच्छा theatre करूँगा, अच्छा theatre करना सिखाऊंगा। एक आ, अच्छी acting क्या होती है, अच्छा theatre क्या होता है, एक अच्छा इंसान क्या होता है, ये सब सिखाने में अपनी बाकी ज़िंदगी लगाऊंगा।
ये तो बहुत अच्छा प्लान है। और यहीं पर उन बच्चों के माता पिता के लिए भी कुछ कहिए जिनके मन में शुरू में जिन बच्चों को लगता है कि वो कुछ नाटक करें, कुछ ऐसे कला का काम करें और कुछ सांस्कृतिक गतिविधियों में रहें, लेकिन उनको डिस्करेज करते हैं पेरेंट्स, अगर आप उनको समझाएं तो कैसे समझाएंगे?
अभी तो हालांकि जागरूकता आ रही है धीरे धीरे। पहले तो सिर्फ ये था ना कि पढ़ाई करो, नौकरी करो, शादी करो, बच्चे पैदा करो, निकल जाओ। अभी थोड़ी थोड़ी ये जागरूकता पैदा हुई है कि ये तो कोई लाइफ नहीं है। और मैं ये कहता भी हूँ जहाँ जहाँ ये ऐसे मौके होते हैं कि आपने पढ़ाई की और कोई नौकरी हासिल की और जैसे तैसे आजकल का माहौल या आज से दस साल पहले का माहौल, जैसे तैसे नौकरी हासिल की, फिर एक शादी की, बच्चे किए और निकल लिए, ये कैसी लाइफ है? You have to make a mark. अपना अपने अस्तित्व का एहसास लोगों को जब तक ना हो पाए तब तक आपका जाना तो निरर्थक हुआ ना, आपका जीवन ही निरर्थक हुआ। सो अपनी कोशिशों से ऐसे कार्य हमेशा करें। आज का न ये नवयुवक जो लाइफ के लिए मीनिंगफुल हो, आने वाले टाइम में आपकी आत्मा को शांति दे, आप, आपकी आत्मा को संतुष्टि दे। सिर्फ नौकरी हासिल करना, अपने लिए जीना, अपने बच्चों के लिए जीना, अपनी पत्नी के लिए, अपनी परिवार के लिए जीना काफ़ी नहीं है। ये बात जब आप लास्ट स्टेज में पहुंचते हैं तब उसका एहसास होता है। तो क्यों ना आज ही कर लिया जाए और उसके हिसाब से अपना रूटीन बना लिया जाए, उस हिसाब से अपने आगे के जीवन को नियोजित किया जाए। सो इस तरह से मैं कहूँगा, अगर आने वाली जनरेशन को ये कहूँगा कि क्यों कल्चरल एक्टिविटीज़ क्यों ज़रूरी है, उसी से जुड़ी हुई ये बात है। जब तक आपका क्रिएशन आपके हाथ से नहीं होगा, जब आप कोई चीज़ अपने हाथ से बनाते हैं, भले वो आप कैरेक्टर बना रहे हैं या कोई अपने पेन से कुछ कर रहे हैं, या कोई भी चीज़ जब आपके हाथ से सृजन होता है तब आपका जो माइंड है वो सृजन की तरफ चलता है, वो इसका वो वैक्यूम खुलता है। जब तक आपके हाथ से क्रिएशन नहीं होता वो बंद है, और जब वॉल्यूम खुलता है तब जाके आपको दिखता है कि ये तो एक अलग संसार है, यही है सब कुछ।
सो, इस एहसासात को हासिल करने के लिए, इसका एहसास करने के लिए ज़रूरी है कि आपके हाथ से कुछ ना कुछ सृजन ज़रूर हो, आप किसी न किसी सृजनशील काम में ज़रूर लगें, ये इम्पोर्टेंट है।
बहुत बहुत शुक्रिया गोविंद जी, आपने हमारे लिए इतना वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you very much. मैं आपका बहुत आभारी हूँ, आपने मुझे अपने चैनल में बुलाया और आ, दर्शकों के साथ मेरी कुछ रूबरू बात हो सकी।
हाँ, दर्शकों की भी हमारी बहुत मांग थी कि गोविंद जी को प्रोग्राम में बुलाया जाए, तो आज हमारे दर्शकों का भी ये, ये मांग और ये सपना पूरा हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Guftagoo में ये थे जाने माने अभिनेता Govind Namdev. कुछ कहना चाहते हो आज के इस एपिसोड के बारे में तो हमें लिखिएगा ज़रूर feedback dot R S T V at Gmail dot com पर।
बैठिए बैठिए।
माफ कीजिए, वैसे आपका अपॉइंटमेंट तो है नहीं और मिश्रा जी के पास वक्त नहीं है। देखिए, आपको जो कुछ भी पूछना है बस पांच मिनट के अंदर पूछिए, प्लीज जल्दी कीजिए मिश्रा जी।
मिश्रा जी, चेक पोस्ट पर ही अफसर ने आपको मंदिर जाने से रोका, फिर भी आपने
बस बस, अगर जनता को भी मंदिर जाने से रोका जाएगा तो हो गया प्रजातंत्र का कल्याण।
देखिए आप।
जानता हूं, मैं जानता हूं क्या पूछने वाले हैं आप। तिवारी ने सब कुछ बताया हमको। अरे अपहरण हमारा हुआ, मुसीबतें हमने उठाई और आप भी हमें ही परेशान करेंगे और आतंकवादी छुट्टे घूमेंगे पूरे देश में।
हम्म।
आ, हम नास्तिक कब थे, आस्तिक कब बने, कौन से मंदिर में जाते हैं, कब जाते हैं, कहां जाते हैं, यह सब हमारा निजी मामला है। हमें किसी को सफाई देने की जरूरत नहीं है।